हाई गाईज वेलकम योर फेवरेट यूटूब चैनल फेशल केर अंसर्फ आज मैं फ्रेंज फिर से एक रिक्वेस्टेड वीडियो लाई हूँ काफी सारे फेंडे मुझे इस वीडियो को दिखाने के लिए रिक्वेस्ट किया है शायद आप देख रहे हैं मेरे हाथ में एक भी रिंकल नहीं है है भी तो बहुत थोड़ा सा हलका फुलका सा पर इस रिंकल को रिमूव करने के लिए मैं क्या करती हूँ इसका जांकर लेने के लिए मेरे पास बहुत रिक्वेस्ट आ रहा है तो मैं सोची क्यों ना दिखाया जाए कैसे आप अपने हाथ का रिंकल को फ्री करेंगे रिंकल नहीं रहेगा आपको एक बेबी सॉप स्कीम मिलेगा तो इसके लिए आपको क्या क्या करना है यह बहुत ही आसान है पर बहुत ही एफेक्टिव है इसके लिए पहले तो आपको एक मसाज लेना है और उसके बाद एक टोनर लेना है और यह दोनों यह आपको घर बैटे ही मिल जाएगा इसके लिए में बहुत ज्यादा इंग्रि बटन उसको क्लिक कीजिए और मुझे सब्सकाइब कर लीजिए क्यूंकि आप सब्सकाइब करेंगे तो आप मेरे फ्रेंट बन जाएंगे आप कोई भी ब्यूटी रिलेटेट क्वैरी करेंगे तो मैं जरूर कोशिश करूं भी उसके ऊपर वीडियो बनाके आपको दिखाने सब्सकाइब करना एकदमी फ्री है इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है सब्सकाइब बटन के पास ही देखी एक बेल बटन भी है उसको भी क्लिक कीजिए उसको क्लिक करने से मेरा जब ही कोई नया वीडियो पब्लिश होगा उसके तुरंट बाद ही आपके पास नोटिफिएशन पहुच जाएगा तो चलिए अभी देख लेते इसको कैसे बनाया जाता है और कैसे इस्तेमाल किया जाता है इसके लिए पहले ही तो मैं ले रही हूँ दही को दही फेस बहुत अच्छा रहता है स्कीन के लिए यह आपका स्कीन को सॉप बनाता है आपका र पोकोना ट्वयल में ले रही हूँ, इसके साब मैं एड करूँमस्ज की लिए पहले में एक मसाज दिख लिए ताव यह तीन हिर्स लेना है इन तीनों को आपको इक्वेली मिक्स्ट करना है यानि एक चम्मच आप कोकुना टॉल लीजिए एक चम्मच कैस्टरॉयल एड कीजिए और उसमें एक चम्मच खट्टा देड़ एक तीन इंग्रेंस एड करने से आपको एक रिंकल फ्री हैंड मिल जाएगा इसको अच्छे से मिक्स्ट कर कि देखनी के बार आपको अच्छा लगा तो लाइक और श्यार जयूर कीजिए लाइक कीजिए मेरे वीडियो को देखके तो मुझे लगेगा क्या आपको एस वीडियो से बेनिफिट मिला है और अपने बहुत सारे फ्रेंड के साथ रिएटिब के साथ इसको श्यार इसके लिए अपको क्या करे लेना है वह महने दिखा देती हूं टोणर के लिए आपको लेना है मिलक काव मिल राहे तो आपको इब मिल्सक्टी अब्यूई कुछ दे ही और को खिरे को कुछ मैं पहले से निकाल के रखे हूं एक कप आपको खीरे का जूस लेना है और दो कप आपको मिल्क लेना है यहाँ पे दो कप मिल्क है और यह एक कप खीरे का जूस मैं पहले से निकाल के रखी हूँ तो फिरे को आप छील के चंग किस दुट इक करे आप रस निकाल सकते हैं तो चलि spider एमन डॉने इन ront करें दिखाए इसको कैसे आपको एक प्रमाइ मैं फेले मैं इससे मसाझ लोंगे, इसको आपको आपको एक्पलाइ करना ही मसाज लेना हुँ इसे मसाँ लेना है आपको 10-15 मिनिट आपको अच्छे से इसको मसाँ करना है फिर से मसाँच जो मैं मैं साज पीम बनाई हूं या वाल बनाई ही जो भी हो यह बहुत ही अच्छा है इसको इस्तिमाल करने के कुछ दिन बाद ही आप देखिएगा आपका हाथ में एक फी रिंकल नहीं रहेगा इसको लगाती है अब समझ पाएंगे कि इतना सॉक्ट है कि वायल कितना एफेक्टिव है देखिए मैं इसको लगा रहे हूं मेरा हाथ एक दम बेबी सॉक्ट हो रहा है मेरे हाथ में यह बहुत ही अच्छा है इसको एपलाई करने के बाद आपको 10-15 मेरेट मालिश लेना है और फेंस एक बाद यह जो मैं टिप्स दिखा रहे हूं यानि मसाज और टोनर इन दोनों को आपको एक ही साथ करना है यह नहीं क्या इन दोनों में से एक दोनों को एक साथ करना है इसको 10-15 मेरेट थोड़ा हलका मसाज लेने के ब बाद आपको गुंगुना काव मिल्क लेना है काव या कोई कोई रोल्क ले लेजिए थोड़ा गुंगुना हो तो अच्छा रहेगा यह मैं थोड़ा बहुत मालिश करके आपको दिखा रहे हूं प्रोफुल 10-15 मिल्ट मैं मालिश करके दिखाने ही पाऊंगी तो आप मेरे हाफ क्या हर करना है तो घर वह स्लेवर प्रोफूलाइए परकाइद कि और रहे हैं व्यूश घ्ली कchemical हो तो जेवाँ अन्गुने कोई प्र्यवा ड्य़ाः डैस भी है तो सामने मेरी हाथ हट कासी और इसलिए मैं मेरे हाथ का च्याल लेती हूं तो थोड़ा बहुत तो करना ही है आपको beautiful बनने के लिए इतना तो आपको करना ही है तो फिर्स मैंने massage ले लिया है आपको गुनबुना मिल्क लेना है यह काव मिल्क है और उसमें आपको यह यानि खीरे का जूस आपको डालना है गुन्बुना काउमेट में आपको नॉर्मल खीरे का जूस एड़ करना है उसके बार हाथ को आपको इसमें डुबोके रखनेना है इसमें डुबोके आपको पास से दस मिट रखना है सबना है जितना ताइम हो सके आप रखेंगे 10 मिट रखेंगे इसके बार नॉर्मल वाटर से दोलेंगे अभी मैं इसको रख देती हूं फ्रिंस मैं थोरा टाइम ही इसको एपलाई कर करके दिखारी आपको पूरा फुल टाइम लेके याणी मसाश करने के 10 से पंधा मिनिट औ वर गोटन को एपलाइ करने के टाइम में 10 मिनिट देना ही देना है और इसके बाद आपको हाथ के धो लेना है तो थोड़े दिन युज़ करने के बाद ही आप देखेंगे आपका हाथ का जो रिंगल है वो पुड़ा रिंगुप हो गया और इस वीडियो को देखने के बाद फ्रेंज्स आपको बेनिफिट मिला और आपको अच्छा लगा तो जबूर मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने बहुत सारे फ्रेंट के साथ और विल्टिव के साथ इसको कोशिश कीजिए शियर करने के लिए ताके वो लोग भी इसका benefit उठा पाए तो चलिए अभी मैं इसको दो लेती हूं ज्यादा time में दे पारी हूं तो आप बोड हो जाएंगे तो अभी मैं इसको दो लेती हूं कि में धोरी हूं मेरा स्कीन पहले से कितना सॉप्ट एंड स्मूध दिख रहा है देखी मेरा हाथ में एक भी रिंकल नहीं है अभी भी मेरा जो भी थोड़ा बहुत रिंकल दिख रहा तो वी घुम हो गया है पूरा डिमूप हो गया है बहुत अच्छा है इससे मसास लेने से और इस टोनर की यूज करने से हंडेट परसंट गैरेंटी है आपका रिंकल जाएगा ही जाएगा तो आप इसको जरूर एपलाई कीजिए और इसका बेनिफिट लेजिए ओके फैंस थैंक्स पर वाचिंग बाई अटेक क्यार कि अड़ी उίνजु के कीजिए गाइश है और एक इसकțiर देट हैं झाल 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 झाल